जी टी एफाई जैसे हाई ग्राफिक्स गेम को अगर हम एक लो एंड पीसे में चालाने का ट्राइ करेंगे तो लो एंड पीसे हमें कुछ ये रिप्लाई देगा अब ऐसा रिप्लाई सुनने के बाद हम लोग कर भी क्या सकते हैं बहुत कुछ योटूब पे सर्च कर सकते हैं जैसे जी टी एफाई लो एंड पीसे में कैसे वर्क करेगा जी टी एफाई 4 जी बीरेम में कैसे वर्क करेगा जी टी एफाई 2 जी बीरेम में कैसे वर्क करेगा वगेड़ा वगेड़ा अब इतना सब सर्च करने के बाद और काफी देर ढूंडने के बाद मुझे मिलता है ये वाला वीडियो अब इस वीडियो का थमनेल देखे मैं पूरी तरह से शौक्ट हो जाता हूँ क्योंकि यहाँ पे भाई ने GTS San Andreas को GTS 5 में कनवर्ट कर दिया है मैं सोच रहा हूँ कि इससे बढ़िया और क्या ही हो सकता है एक लोए नपीसी गेमर्स के लिए और मेरे लिए तो जल्दी से मैंने वीडियो को स्टार्ट कर दिया और पूरा वीडियो देखने के बाद मुझे समझ में आ गया है कि किस तरह से हम GTS San Andreas को GTS 5 बना सकते है अब GTS San Andreas को GTS 5 बनाने के लिए चाहिए थे मुझे कुछ मॉड और वो मॉड्स की लिंक भी मुझे भाई के डिस्क्रिप्शन में मिल गई तो जल्दी से मैंने सारे मॉड्स को डाउनलोड कर दिये है और GTS San Andreas तो मेरे पास पहले से ही थी तो मैंने बिना कुछ सूचे सारे मॉड्स को अपनी GTS San Andreas में डाल दिये सारे मॉड्स को डालने के बाद मैं अभी काफी ज़ादा एक्साइटिट था अपनी गेम को खिलने के लिए तो बिना देड़ी करे मैंने गेम को स्टार्ट कर दिया और फाइनल रिजल्ट देखने के बाद मैं शॉक्ट हो गया अपनी हो गया चाल सब्साड़ कर देखने के बाद बाद मैं hop झाल, झाल, झाल